हेलो पढ़ाई करने वाले मित्रों, visual art and GK tutorial पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम देखेंगे भारतीय आधुनिक कला का भाग छः। पांच भाग मैं पहले बना चुकी हूँ बीस बीस के क्वेश्चन से, जिनका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और ये सारे ही प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, क्योंकि आगामी परीक्षा के लिहाज से भी इनको देखा जाए तो इनके आने के काफ़ी चांस हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे कहना चाहूँगी कि अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और वीडियो ख़त्म होने से पहले लाइक ज़रूर कर दें और जिनको ज़रूरत है स्टडी ग्रुप में उनको शेयर ज़रूर कर दें। आइए देखते हैं भारतीय आधुनिक कला के महत्वपूर्ण प्रश्नों का भाग छः। दोस्तों, इसमें हंड्रेड क्वेश्चन हो चुके हैं, अब उसके आगे हम बढ़ रहे हैं, तो ये वन हंड्रेड वन मानिए आप। बंदर और कंचन पेड़ का चित्र जो बनाया है वो किसने बनाया है? A Ramachandran, B C Sanyal, Satish Gujral या अपर्णा को? तो दोस्तों, ये चित्र बनाया है ए रामचंद्रन जी ने। ऑप्शन ए है इसका आंसर। ए रामचंद्र जी का ये प्रसिद्ध चित्र है, बंदर और कंचन पेड़। सेरेमनी ऑफ अनमास्किंग कृति किसकी है? शांति दवे, अनुपम सूद, गुलाम मोहम्मद शेख या चिंतन उपाध्याय? तो यह है हमारी प्रसिद्ध भारतीय कलाकार अनुपम सूद जी की, जो छापा चित्रकार मुख्य रूप से हैं। ऑप्शन बी है इसका आंसर। दमयंती चित्र के चित्रकार कौन है? राजा रवि वर्मा, जैमिनी राय, नंदलाल बसु या सतीश गुजराल? दमयंती चित्र बनाया है राजा रवि वर्मा ने। ऑप्शन ए है इसका आंसर, राजा रवि वर्मा। अगला प्रश्न है, उस चित्रकार की पहचान करें जिसका कार्य पटुआ की लोक कला और बाइजेंटाइन मसीह का संकलन था। जैमिनी राय, राजा रवि वर्मा, नैना दयाल, तैयब मेहता। मतलब किस चित्रकार ने अपने चित्रों में जो पटुआ कला है, लोक शैली, उसको और बाइजेंटाइन जो मसीह का जो चित्र बनते थे जिस तरह से ब्राइट कलर, वो सब चीज़ें किसने अपने चित्रों में सम्मिलित की हैं? दोस्तों, इसका आंसर है option number A, Jaimini Rai. अगला है, चित्रकारों के बड़ौदा समूह के संस्थापक कौन हैं? हिम्मत शाह, एन एस बेंद्रे, चिंतन उपाध्याय या नंदलाल बोस? तो दोस्तों, इसका आंसर है option number B, N S Bendre. Narayan Shridhar Bendre ये चित्रकारों के बड़ौदा समूह के संस्थापक हैं।
अगला है, आरबीआई भवन के सामने स्थापित यक्ष और यक्षिणी की विशाल मूर्तियां किसके द्वारा बनाई गई हैं? धनराज भगत, रामकिंकर बेज, मृणालिनी मुखर्जी या डीपी राय चौधरी। इसका आंसर है option number B, Ram Kinkar Baij ji द्वारा बनाई गई हैं ये यक्ष और यक्षिणी की मूर्तियां। अगला प्रश्न है, किस समकालीन चित्रकार ने चित्रकला श्रृंखला आवाजों की स्मृति का निर्माण किया है? नलिनी मलानी, वी रमेश, तैयब मेहता या भूपेन खक्कर। तो दोस्तों इसका आंसर है option number B, V Ramesh. ये चित्र जो है श्रृंखला है वो वी रमेश द्वारा बनाई गई है। अगला है, कोलकाता स्कूल ऑफ आर्ट के प्रथम प्राचार्य कौन थे? नंदलाल बोस, ई वी हेवल, अवनींद्रनाथ टैगोर या बेडन पावेल। दोस्तों इसका आंसर है option number B, E V Havell. मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया भी था थोड़ा डिटेल में कि इससे पहले मद्रास महाविद्यालय के प्राचार्य थे, उसके बाद ये कलकत्ता महाविद्यालय के प्राचार्य बने। निम्न में से कौन सा भारतीय मूर्तिकार अपने व्यापक पैमाने वाले महिला सिरों के लिए प्रसिद्ध है, जो फाइबर ग्लास माध्यम का उपयोग करते हुए पॉप और भारत की परंपराओं को एकाकार करते हैं? रविंद्र रेड्डी, राघव कनेरिया, सुबोध गुप्ता या लतिका कट। दोस्तों इसका आंसर है option number A, Ravindra Reddy. ये जो स्टाइल है महिलाओं के बहुत सारे सिर बनाकर और फाइबर ग्लास के माध्यम से इसका उपयोग करते हैं और पॉप और इंडियन आर्ट को मिक्स करके वो करते हैं रविंद्र रेड्डी। प्रसिद्ध चित्र द अरेबियन नाइट्स किसने बनाया है? मंजीत बाबा, अर्पिता कौर, अवनींद्रनाथ टैगोर या नंदलाल बोस। इसका आंसर है option number C, Abanindranath Tagore की चित्र श्रृंखला है द अरेबियन नाइट्स। वह कौन सा कलाकार है जिसने कास्टिंग तकनीक बस्तरों के घरों से सीखी? धनराज भगत, डीपी राय चौधरी, सुबोध गुप्ता या मीरा मुखर्जी। तो दोस्तों इसका आंसर है option number D, Meera Mukherjee. Meera Mukherjee के बारे में आपको बताती हूँ कि इनका जन्म हुआ था 1923 में और 1989, उन्नीस सौ अंठानवे में इसकी मृ-, इनकी मृत्यु हो गई। और इन्होंने जो आदिवासी को जो ढलाई परंपरा थी, प्राचीन परंपरा पद्धति, उसको उन्होंने सीखा। उसको बोलते थे लॉस्ट वैक्स प्रोसेस। उसको सीखा, उस माध्यम में उन्होंने अपनी चित्रों, अपनी मूर्तियों को बनाया। इस पद्धति में पश्चिम बंगाल के जो ढोकरा बस्तर जो छत्तीसगढ़ में है, गेरुआ तथा बिहार के मल्हार आदिवासी मूर्तियां बनाने में कार्य करते हैं। तो याद रखिए, ये जो परंपरागत आदिवासी जिस शैली से अपनी मूर्तियां बनाते थे उस शैली को इन्होंने सीखा मीरा मुखर्जी को, और उस तरह से उन्होंने अपनी मूर्तियों को बनाया और उसको प्रोसेस को बोलते हैं वैक्स प्रोसेस।
अगला है, अभिकथन ए है और अभिकथन और तर्क आर है, दोनों की जांच करना है और सत्य असत्य की पहचान करना है। अभिकथन है, कृष्णा रेड्डी की शिक्षा दीक्षा मूर्तिकार के रूप में हुई थी, परंतु वह प्रिंट मेकिंग की ओर मुड़ गए। और तर्क ये दिया हुआ है क्योंकि वह एटेलियर सेवनटीन में शामिल हुए तो उनकी रुचि प्रिंट मेकिंग में हो गई। तो दोस्तों ये दोनों चीज़ें सही हैं कि उन्होंने शिक्षा तो मूर्तिकार के रूप में ली थी, लेकिन जब वो एटेलियर सेवनटीन में शामिल हो गए तो उनका जो रुझान था वो प्रिंट मेकिंग की तरफ चला गया और वो भारत के प्रसिद्ध प्रिंट मेकर बने कृष्णा रेड्डी जी। सिनेमा पोस्टर तथा कट आउट चित्रकार के रूप में किसने अपना करियर प्रारंभ किया? N S Bendre, Satish Gujral, M F Husain या मंजीत बाबा? दोस्तों इसका आंसर है option number C, M F Husain. M F Husain ने फिल्मी पोस्टर, कट आउट, लेआउट ये सब बनाए और शुरुआत में इन्होंने इसी से अपना ये जीविका का साधन यही था इनका, और फिर धीरे धीरे इनका इससे आगे काम बढ़ा। प्रेमचंद्र की कहानी पर आधारित शतरंज के खिलाड़ी नामक फिल्म का निर्देशक कौन है? ऋत्विक घटक, ऋषिकेश मुखर्जी, सत्यजीत रे या शेखर कपूर? दोस्तों ये पिक्चर बनाई थी सत्यजीत रे ने, ऑप्शन सी। सत्यजीत रे की ये प्रसिद्ध फिल्म है शतरंज के खिलाड़ी। ये प्रेमचंद्र की कहानी पर आधारित है और इसका निर्माण हुआ था 1977 में। इसकी जो रंगभूमि, कायाकल्प, निर्मला, गबन, कर्मभूमि और गोदान जो प्रेमचंद की प्रसिद्ध कहानियां हैं, और उन्हीं कहानियों में से एक कहानी पर उन्होंने बनाई थी शतरंज के खिलाड़ी। कला संस्थानों का सही क्रम बताना है, सबसे पहले कौन सा बना, उसके बाद कौन सा। तो मैंने आपको एक इसका तरीका बताया था प्रोसेस के, इसको आप अगर याद रखेंगे तो आपको इस, इनका सम, याद रहेगा कि किस सीक्वेंस में ये स्थापित हुए थे। तो उसका था M K B L. M K B L बोल रहे हैं आप इसे मकबूल बोल रहे हैं। मुंबई, कलकत्ता, सॉरी मद्रास, कलकत्ता, बॉम्बे और लाहौर। मद्रास, कलकत्ता, बम्बई और लाहौर, ऑप्शन सी है इसका आंसर। रविंद्रनाथ टैगोर, जिन्हें भारत का प्रथम आधुनिक कलाकार माना जाता है, का आत्मचित्र यूरोपीय आधुनिक कला के किस वाद से प्रभावित है? अति यथार्थवाद, भविष्यवाद, घनवाद या प्रभाववाद? तो ये प्रभावित था घनवाद, ऑप्शन सी से।
अगला है, शांति निकेतन में मेडिएवल हिंदू सेंट्स नामक भित्ति चित्र किसने बनाया है? विनोद बिहारी मुखर्जी, नंदलाल बोस, के जी सुब्रमण्यम या राम किंकर बेज? तो ये बनाया है विनोद बिहारी मुखर्जी जी ने। ऑप्शन ए है इसका आंसर। इसमें हेल्प के जी सुब्रमण्यम जी ने की थी, लेकिन बनाया ये जो मेन कलाकार जाना जाएगा वो विनोद बिहारी मुखर्जी हैं। मदर टेरेसा किसने चित्रित किया? नंदलाल बोस, मंजीत बाबा, सतीश गुजराल या एम एफ हुसैन? तो ये मदर टेरेसा प्रसिद्ध चित्र है एम एफ हुसैन जी का। ऑप्शन डी है इसका आंसर। किस चित्रकार ने बिंदु को लेकर चित्रण किया है? Tyeb Mehta, G R Santosh, M F Husain या एस एच रजा? तो ये किया है सैयद हैदर रजा जी ने। ऑप्शन डी है इसका आंसर। बिंदु श्रृंखला है उनकी काफ़ी प्रसिद्ध। और इस सीरीज़ का लास्ट क्वेश्चन ये है। और दोस्तों उससे पहले वीडियो ख़त्म करूँ, आप प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दें। नंबर ट्वेंटी है, आधुनिक चित्रकार जी आर संतोष जाने जाते हैं। मिथकीय विषय वस्तु, तांत्रिक आकार, सामाजिक यथार्थ या प्रभाववादी प्रवृत्ति। तो दोस्तों इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी, तांत्रिक आकार। इसलिए बी आर संतोष जी को, जी आर संतोष जी को तांत्रिक कलाकार कहा जाता है और ये कश्मीर के कलाकार थे। अब जाते जाते आपसे एक प्रश्न है जो मैंने अभी आपको बताए थे, प्रश्न उसी में से है, आज की सीरीज़ में से ही। आप इसका आंसर मुझे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर लिख कर दें, सॉरी कमेंट बॉक्स में लिख कर दें। क्वेश्चन है कि फिल्म सत्यजीत राय जी ने जो प्रेमचंद्र की कहानी पर बनाई थी उसका नाम क्या है? प्रश्न है, सत्यजीत रे ने जो फिल्म बनाई थी प्रेमचंद्र की कहानी पर, उस फिल्म का नाम क्या है? तो ये आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखकर बताएं। अच्छे से अपनी पढ़ाई करते रहें, ध्यान रखें। जय हिंद।